बॉनी कपूर ने बेटे अर्जन कपूर ने कभी भी श्री देवी को अपनी मा नहीं माना उसने अपनी सौतेली मा मानने से भी इंकार कर दिया कितनी पाटियोज में एक साथ रहने पर भी वह श्री देवी से काफी दूर रहे है उसकी वज़ा श्री देवी और बॉनी कपूर की शादी है बॉनी कपूर की शादी मोना शर्यक के साथ सन 1913 में हुई थी जिससे उनके दो बच्चे थे एक लड़का अरजुन कपूर और एक लड़की आश्ला कपूर मगर कुछी सालों में बॉनी कपूर ने श्री देवी के साथ दूसरी शादी कर ली इसकी वज़ा से मोना कपूर काफी दुखी हुई है उनके करीबी रिश्योदारों ने बताया कि बॉनी कपूर ने जब श्री देवी से दूसरी शादी की थी तब वो काफी सदमे में रहे हैं और उसकी वज़ा से बॉनी कपूर की दूसरी शादी के वज़े से अर्जुन कपूर के अनुभव से अर्जुन को पूरी तरह से बदल दिया था अर्जुन जिन्दगी के प्रती काफी लकानमक्रवया बना रहे थे जब श्रीदेवी की शादी बौणी कपूर के साथ हुई थी तभी मोना ने एक इंट्वीव में कहा था कि इसके कारण स्कूल में अर्जुन, कपूर और आशला को स्कूल के बच्चों ने काफी ताना मारा था और उसके वज़े से उनकी जिन्दगी के सबसे कठिन दौर से गुजरे थे तब उनके साथ कोई अर्जुन कपूर के इस वज़े से बहुत छोटे थे मगर पेपर में आए हुए सब समाचार को वो ठीक तरह से समझ रहे थे उसके तनाओ के समय कोई था तो सिर्फ उनके चाचा संजय कपूर और सलमान कान थे इस दौरान वही श्री देवी को पूरी तरह से विलन मान चुके थे इसी दौरान जब उनकी मा मोना को कैंसर हुआ था तब सबसे ज्यादा रिष्टे खराब हो चुके थे अरजुन को लगा था कि जब उसके पिता को उसकी मा को सबसे ज्यादा जरूरत थी तबी वो कही और एक इंटर्वियू में अरजुन ने कहा था श्री देवी मेरी मा कभी हो नहीं सकती वह मेरी मा की तरह भी नहीं हो सकती वह केवल मेरे पिता की पतनी है इसके बाद श्री देवी ने एक इंटर्वियू में कहा था कि मैंने कभी भी बॉनी को उसके बच्चों और परिवार से दूर नहीं किया और कभी भी उसको मिलने से नहीं रोका अर्जुन के पहले फिल्म इश्कजादे रिलीज हुई तभी उनकी मा की मौत हो गई थी तभी भी उन्होंने श्रीदेवी से दूरिया बरकरार रखी टाइम मिलने पर वो कभी कभी अपने सौते बेहने खुशी और जानवी को मिलने जाते थे ऐसी खबरों के लिए सब्सक्राइब कीज़े हमारा चैनल पॉलिवूड इंसाइड आप झाल चैनल जाइड चैनल था है मैं आप थे